नमस्कार, आप देख रहे हैं Vindhya Times और मैं हूं आपके साथ स्वाति। Madhya Pradesh में विधानसभा चुनाव को लेकर घमासान अपने चरम पर है। 17 नवंबर को मतदान होना है और 3 दिसंबर को परिणाम घोषित कर दिए जाएंगे। BJP ने अपने स्टार प्रचारकों की लिस्ट भी जारी कर दी है, जिसमें पीएम मोदी के अलावा यूपी के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और तमाम बड़े दिग्गज नेता शामिल हैं। वहीं कांग्रेस भी चुनाव प्रचार में पीछे नहीं है। प्रियंका गांधी आज Madhya Pradesh में रहेंगी। इस बीच आए एक ताजा सर्वे ने राज्य के राजनीतिक गलियारे में हलचल मचा दी है। इस सर्वे में जहां कांग्रेस को बढ़त मिलती हुई दिख रही है, वहीं BJP पीछे होती हुई नजर आ रही है। सर्वे के मुताबिक कांग्रेस की Madhya Pradesh में वापसी हो रही है, वहीं भाजपा सत्ता से बाहर होती दिख रही है। हाल ही में जी News ने एक सर्वे जारी किया है। इसमें Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को स्पष्ट बहुमत मिलता दिखाई दे रहा है। वहीं BJP के लिए इस सर्वे के नतीजे चौंकाने वाले हैं। ताजा सर्वे के मुताबिक भाजपा को विधानसभा चुनाव 2023 में काफी सीटों का नुकसान हो सकता है। चुनाव से ठीक पहले आए इस सर्वे ने BJP की परेशानी बढ़ा दी है। लेटेस्ट सर्वे में कांग्रेस को 132 से 146 सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। वहीं भाजपा को चौरासी से अंठानवे सीटें मिलने का अनुमान जताया गया है। इस सर्वे रिपोर्ट के मुताबिक पांच सीटें इस बार अन्य के खाते में जा सकती हैं। वहीं अगर वोट शेयर की बात करें तो कांग्रेस को 46 प्रतिशत वोट शेयर मिलने का अनुमान है। वहीं भाजपा को तिरालीस प्रतिशत वोट शेयर मिलने का अनुमान जताया गया है। 11 प्रतिशत वोट अन्य के पाले में जा सकते हैं। अब आइए जानते हैं कि किस पार्टी को कितनी सीटें मिलेंगी। कांग्रेस को 132 से 146 का अनुमान जताया गया है। वहीं भाजपा को चौरासी से अंठानवे और अन्य के लिए पांच सीटों का अनुमान जताया गया है। आइए जानते हैं कि अब वोट प्रतिशत क्या रहेगा। तो कांग्रेस में छियालीस प्रतिशत, भाजपा तिरालीस प्रतिशत और अन्य ग्यारह प्रतिशत में है। Madhya Pradesh विधानसभा चुनाव को लेकर आए लेटेस्ट सर्वे में भाजपा और कांग्रेस की सीटों के बीच बड़ा अंतर है। हालांकि अगर वोट शेयर की बात करें तो इसमें ज्यादा अंतर नहीं है। बहुत बहुत धन्यवाद।